सब्सक्राइब करने वाले हैं केंजिर सरकार से संबंदित कुछ महत्पूर्ण योजनाओं के उपर मैंने पहले भी वीडियो बना रखे हैं आप जो है सारे वीडियो को जाकर के देख लिए प्रेलिस्ट में ठीक है न क्योंकि सभी आपकी योजनाओं हैं उन्हें बार-बार अलग-अलग तरीके से रिपीट नहीं कराया जाएगा चुकि यह टॉपिक है इसमें यह मैं आपको यह बताने वाले हूं तो इसमें हम लग देखने वाले हैं केंजिर सरकार से रिलेट करती हुई महत्पूर्ण पांच योजनाओं ठीक है न अगर राजी सरकार के द्वरर हार बनाएगे योजनाओं पूछेगा तो आप राजी सरकार की द्वरर हिए भाट पेंचन योजनाओं घखना हैं जिसके खुशारी विवह योजिनाओं धीकिना उस तरह से आप बताएंगे अगरम महिलाओं से रिजरे की पूचेगा वोटतर प् महत्यकून योजनाएं, यह कुछ पात योजनाएं मैं आपको बताने वाली हूँ, सबसे पहली योजना है, ध्यान से सुनियेगा, हर चीज को मेंशन नहीं किया जाएगा, ठीक है, जो सबसे पहली योजना है, वो है, प्रधान मंद्री, most important है, जनधन योजना, ठीक है, जनध अब देखो, अब बस सुनना है आपको, इसमें, आप अगर एयोफोन यूज करते हैं, तो आप लोग एयोफोन लगा लें, और इस वीडियो को खास कर, जिसमें मैं जो है, पात योजनाएं बता रही हूँ, आप इसे रोज जो है, इसले मिनद का वीडियो है, आप इसे दो एक प्रतेक परिवार के लिए कम से कम एक मूल भूथ बैंक खाता, ठीक है न, तब से पहले क्या चाहिए, एक मूल भूथ बैंक खाता, ठीक है, वित्तिय साच्छता, रिण, बीमा और पेंशन सुजधा तक पहुंच के सार, देश के सभी परिवारों को बैंकिंग सेवाम प्रधान मंत्री जन्धनी वोजना को लाया लיא थिक है मतलब की सबक के पास बीका अपना क्या हो बैंक अकाउंट हो ठीक है ना यानि कि बैंकिंग सेवाएं जो है उन लोगों को प्रदान करने की लिए जो है प्रदान मंत्री जन धन जो जनार का जो है शुभारम किया गया और इसका शुभारम कब किया गया था पंदा अगस्त 2014 ठीक है तो इसकी घोफ़ड़ा की गई थी पंदा अगस्त 2014 ठीक है इसके अंतरगत सिंपल सी बात यही है कि ऐसा कोई भी व्यक्ति ठीक है जिसका कोई भी सेविंग अकाउंट ना हो यानि कि बचट बैंक खाता ना हो वो बिना किसी नियुंतम शेश की आवशक्ता से एक खाता बोल सकता है ठीक है ठीक है ठीक है ना तो अगर यह चीज आपको जाना है कि अगर उसके पास कोई सेविंग अकाउंट नहीं है ठीक है तो उसके बिना भी वो नियुंतम शेश की आवशक्ता के एक खाता बोल सकता है ठीक है अगर वो यह भी प्रमारिक कर लिता है कि उसके पास अपना सेविंग अकाउंट बोलन तो ये चीज आपको जाननी है तुधान मंत्री जैन धन योजिना में क्या है कि सब का जो है क्या हो अपना अपना एक बैंक अकाउन हो जिससे की बैंकिंग सेवां से वो लोग क्या हो जो भी लाब है वो उठा सकें ठीक है इसमें क्या है कि दो लाख रुपय का दुरभटना दुरभटना पिमा फंबर्ट का दुरभटना hijивать इस क прим क्या है इसकें क्या हो खेंखेंट के दो लाख रुपए का दुरभटना वीइमा फंबरु आपको भूहत हथा दीस में नहीं जाना है पॉइंट टू-पॉइंट बाते बताएं पुद का बैंक अकाउंट हो ठीक है जिससे वो क्या कर सकें जो भी बैंकिंग से वाएं हैं उनका लाव उठा है प्रधान मंत्री जीवन ज्योती दीमा यूपना ग-डिसरा है आपका प्रधान मंत्री जीवन ज्योती बिमा यूझना ठीक है प्रधान मंत्री जीवन geral की वियुमा यूझना तबसे यह कि लिए प्रe乐 देख लिए हैं कि लिए इसमें क्या है पहले तो यह जान लिए कि इसमें 2,00,00 रुपए का जो के coverage है यानि कि इस योजना को यानि कि इस योजना से गिल लोगों ने भी बीमा दिया है या कोई जक्ति अगर बीमा कराता है तो मृत्यों के मामले में उसे 2,00,00 रुपए का coverage दिया जाएगा ठीक है ना 2,00,00 का coverage है कब बृत्यों के मामले में ठीक है 2,00,00 का coverage इसमें करना क्या होता है इसमें करना ये होता है कि आपको जो है इसका जो प्रीमियम है जो कितना है 330 रुपए प्रती वर्ष है ठीक है ये भी ध्यान रखें कि इसका जो प्रीमियम है ये पैसे भरना पड़ता है इ तो यह आप जान लें कि जो प्रीमियम है वो 330 रुपय प्रती वर्ष है इसके लिए तो यह चीज जो है आपको ज्यान रखना है कि प्रधान मंत्रि जीवन जोती भीम हो जना में 18-15 वर्ष तक के लोग जो है अपना जो है भीमा करा सकते हैं मिल्क्ति होने पार इसमें 2 लाग रुपय का कवरिज है और प्रीमियम जो है 330 रुपय प्रती वर्ष है यह चीज आप लोटिस कर रहेंगे मेंबर थर्ड प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना अब देखो प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना सुरक्षा भीमा योजना इसके अंदर देखो प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना है इन दोनों में क्या है ना जीवन जोटी भीमा है उसका प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना है इसका जो प्रेमियम है वो क्या है? बारा रुपे की वार्षिक प्रीमियम कटॉती है, ठीक है न? रुपे बारा वार्षिक ठीक है न? रुपे बारा वार्षिक किस आयू लोगों के लिए है? ये इठारा से लेकरके 70 वर्ष तक की आयू को में बदीजिए है. बनाए गई है प्रसान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना कोई बियकर घटना हो जाती है इस योजना के अंतर गत कोई ब्यक्ति है उसके साथ अगर कोई घटना हो जाती है ठीक है तो अगर उसकी मृत्यू हो गई और वो फूर्ण रूप से विकलांग हो गया तो जो इसका जोक ठीक है न फूर्ण विकलांग होने पर भी जो है दो लाख रूपय का जोकी में ठीक है न दो लाख रूपय का जोकी में साथी में अगर फूर्ण विकलांग नहीं होता है आशिक विकलांग हो जाता है ठीक है जो ब्यक्ति ने पीबीमा कराया है उसका कोई दुर्वटना हो कोवरेज Қीक है, यह समझ में आ गया तो इस میں आप समझ चुके हैं जिसमें 12000 पे desses is premium !! परति वर्ष तॉक है, यानि कि वारशित ठीक है साघ्ष Además ने देखना है तोबने वाद 7 प्रॉट नम्बर पे उपरद हैं, व्हें ने बहुत चोटा होगा फूर्ट नंबर पे है अटल पेंशन योजना अटल पेंशन योजना यानि कि A.P.Y अटल पेंशन योजना ये जो है थार मंतरी जी के दुआरा 9 माई 2015 को स्टार्ट की गई थी कब स्टार्ट की गई थी 9 मैं 2015 को टीके अटल पेंशन योजना मैं ये किस आयूँ वर्ट की लोगों के लिए अठारा से चालेस वर्श ठीक है यानि कि इस योजना में अठारा से 40 वर्श के आयूँ वर्ट की सभी बचित बैंक या फिर डाक के घर बटत बैंक कि खाता धारपों के लिए से खूला गया है ठीक है? इसमें होता क्या है चुक्षी पैंशन है तो पैंशनर में क्या होता है? पैंशनर दिया जाता है इसमें 60 वर्ष की आयो पर ठीक है? निवन्तम मासिक पैंशन एक हदार रुपय है ठीक है न, पूरा नहीं लिख रहे हैं न, सुनिएगा स्थार्ट वर्ष क्यों रुपे, रुपे एक हजाय पेशन ठीक है या दो हजार, या तीन हजार, या चार हजार, या पाथ हजार रुपे प्रास रोगा ये भी depend करेगा कि किस किस condition में जो है ये आपको प्रदान किया जाएगा ठीक है या रुपे दो हजार या रुपे तीन हजार या रुपे चार हजार या रुपे पांच हजार या ठीक है इस योजना के अंतरगत जो भी लोग जो है बीमा करवाते हैं उन्हें प्रती माह जो है नियूतम जो है मासिफ पेंशन जो है वो क्या कह जाएगा एक्समनों बात कर रहते हैं प्रदान मंत्री मुद्रा योजना सारी तीज़े बहुत सी ब्रीफ में नहीं कराई जा रही है इतना ही कराई जा रहा है कि आप वहां पता सकी जदान मंत्री मुद्रा योजना ये कब स्टार्ट की गई थी ये स्टार्ट की गई थी आठ अप्रिल को टीक है एट अप्रिल 2015 टीक है इस ही ओजना के तहब तीन भागों में बाटा गया है एक शिशु दूसरा किशोर और तीसरा तरुन टीक है इसको किस तरह से बाटा गया है और किसके अंसर के कितनी राखी प्रवाइट की जाएगी इस बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले तो इसमें जेख लेते हैं इसको जो है डिवाइट किया गया है सबसे पहले शिशु में दूसरा किशोर और तीसरा तरुन ठीक है शिशु में जो है पचास हजार रुपे तक करण तक करण जो है वो प्रवाइट कराया जाएगा किशोर में क्या होगा किशोर में जो है पचास हजार से लेके पाँच हजार रुपे तक तरुन में पाँच लाँच से पाँच लाँच रुपे तक करण तो इसे जो है तीन पार्ट में डिवाइट किया गया शिशु किशोर और तरुन ठीक है शिशु के तहट पचास हजार रुपे तक करण किशोर के तहद 50,000 से 5 लाग सरुन के तहद 5 लाग रुपे से लेकर 10 लाग रुपे तक कद्रण जो है इसमें जाता है ठीक है चलिए यह इसमें अगर और कुछ आप पढ़ना चाहते हैं इसमें तो और वीडियो हैं अगर आप कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो मैंने तो फिर पार्टी के लिए इसमें मेंशन किया है लेकिन यह कौन योजना है इस्टेंड़ इंडिया योजना यह जो इस्टेंड़ इंडिया योजना है तो यह देखो जो पांस योजना है मैंने यहाँ पर कहीं कि आपको कम्प्रीट करा दी है ताथ में एक और बता दिया है आपको स्टेंड़ इंडिया योजना जो कि 5 अप्रेल 2016 को शुरू होई थी तो यह सारी चीज़ें आपको अच्छे से तयार कर ले दी है योजनाओं के नाम पर इसके बाद से महिलाओं से रिलेटेट जो है 5 योजनाओं के दौरा यह आपको तयार करना होगा और उसके बाद से फिर अलग-अलग भी आप जोजनाओं के नगी मैंने बता दी है मैंने जोने स्केट की भी बताई हुई है सब आपको मिल जाएगा प्रेजर स्काब्ड चेक करते रहें और फार के लोगों को देखते रहें कमिलते हैं फिस नेक्स वीडियो में और देक्यों एंद बाबाई